नमस्कार दोस्तों, आज अपन लोग देखेंगे most important fibre, insoluble fibre. Insoluble fibre जो है एग्जैक्टली हम इसमें देखेंगे कि इनसॉल्युबल फाइबर जो है ह्यूमन बॉडी में जो भी food ले रहे हैं उसमें जो इनसॉल्युबल फाइबर आ रहा है वो कितने टाइप का होता है एंड वो जो इनसॉल्युबल फाइबर लिया जा रहा है वो कौन-कौन से food मटेरियल से हमें मिलता है। तो स्टार्ट करने से पहले हम लोग देख लें कि जो इनसॉल्युबल फाइबर है वो एग्जैक्टली क्या है। आपको पता होना चाहिए कि ह्यूमन बॉडी को डाइटरी फाइबर रोज़ाना डेली रूटीन लाइफ में जो प्लांट, प्लांट से मिलते हैं, एक्चुअली में जो प्लांट होते हैं या प्लांट का जो खाने वाला, जो खाने योग्य पार्ट होता है, ठीक है, उससे जो हमारी बॉडी में डाइटरी फाइबर मिलते रहते हैं। और ये डाइटरी फाइबर्स होते हैं ये दो टाइप के होते हैं। एक होते हैं इनसॉल्युबल डाइटरी फाइबर, या हम इसे बोल सकते हैं इनसॉल्युबल फाइबर। दूसरा होता है सॉल्युबल फाइबर, या हम उसे बोलेंगे सॉल्युबल डाइटरी फाइबर। लेकिन आज की जो वीडियो में हम लोग देखेंगे इनसॉल्युबल फाइबर, ठीक, ये दोनों के दोनों जो फाइबर हैं रोज़ाना डेली रूटीन लाइफ में हम जो आ, प्लांट के जो खाने योग्य पार्ट होते हैं या प्लांट के सोर्स से जो भी हम food लेते हैं उससे हमें ये प्राप्त होता है, ठीक है। तो इनसॉल्युबल जो फाइबर है एग्जैक्टली क्या है हमारा ये, इसे हम इनसॉल्युबल फाइबर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये कैसा होता है, इनडाइजेस्टेबल होता है। और दूसरा होता है वाटर इनसॉल्युबल। जो इनडाइजेस्टेबल, जो इनसॉल्युबल फाइबर है जब बॉडी में जाता है तो जाने के बाद जो हमारे जीआईटी या पेट में जो एंजाइम्स होते हैं वो उसे डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं एंड सेकंड वो पानी में अघुलनशील होता है। तो ये दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है इन इनसॉल्युबल डाइटरी फाइबर की। जब हम फाइबर लेंगे, यदि उसमें इनसॉल्युबल फाइबर होगा तो वो पेट में जाएगा। ह्यूमन के पेट में जाने के बाद जो ह्यूमन के पेट में जो एंजाइम्स होंगे वो उसे डाइजेस्ट कभी नहीं कर पाएंगे, साथ में वो पानी में अघुलनशील होते हैं, ठीक। तो एग्जैक्टली जो इनसॉल्युबल फाइबर हैं तीन होते हैं, या ह्यूमन की बॉडी में तीन मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइप के इनसॉल्युबल फाइबर जाते हैं जो food से उसको मिलता है। पहला है सेल्यूलोज, फर्स्ट होता है सेल्यूलोज, दूसरा होता है हेमीसेल्यूलोज, दूसरा है हेमीसेल्यूलोज। कुछ हेमीसेल्यूलोज जो होते हैं वो इनसॉल्युबल फाइबर होते हैं या इनसॉल्युबल प्रॉपर्टी के होते हैं। एंड लास्ट होता है तीसरा लेग्निन।
लेग्निन। तो तीन most important insoluble dietary fibre जो ह्यूमन की बॉडी में food मटेरियल से जाते हैं। पहला है सेल्यूलोज, दूसरा है हेमीसेल्यूलोज और तीसरा है लेग्निन। तीन most important insoluble dietary fibre रोज़ाना लगातार हमारी बॉडी में जाते हैं, इंटेस्टाइन में जाते हैं और वो डाइजेस्ट नहीं होते हैं और पानी में अघुलनशील होते हैं। यदि हम बात करते हैं जो सेलुलोज इनसॉल्युबल फाइबर है, सेलुलोज नाम का जो इनसॉल्युबल फाइबर है वो हमको कौन-कौन से food मटेरियल से मिलता है। आपको बताया मैंने कि जो भी Dietary Fibres होगा, चाहे वो इनसॉल्युबल हो चाहे वो सॉल्युबल हो, वो हमें सिर्फ और सिर्फ प्लांट से ही मिलते हैं या प्लांट के ऐसे पार्ट से मिलते हैं जो खाने योग्य होते हैं, जिसे ह्यूमन खाता है। ठीक, तो हम पहले बात करेंगे सेलुलोज की। सेलुलोज हमको मिलता है होल व्हीट फ्लोर, मतलब जो गेहूँ के आटे से, जो गेहूँ का आटा हम ले रहे हैं, गेहूँ के आटे से क्या बनती है, रोटी बनती है। और जब हम वो रोटी ले रहे हैं तो उस रोटी में कौन सा फाइबर आ रहा है, इनसॉल्युबल फाइबर आ रहा है और उसका नाम क्या है, सेलुलोज। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, जो हम डेली रूटीन लाइफ में रोटी खा रहे हैं उस रोटी में क्या है, Insoluble Dietary Fibres है और वो क्या कर रहा है, वो हमें क्या दे रहा है, सेलुलोज है, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन को करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, और जो Dietary Fibres के जो फंक्शन हैं उसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, आप वो उसे देख सकते हैं कि जो Dietary Fibres हैं, चाहे वो इनसॉल्युबल हो चाहे वो सॉल्युबल हो, उसका क्या इंपॉर्टेंस हमारी बॉडी में होता है। आगे देखेंगे कुछ रूट वेजिटेबल्स होते हैं जिसमें भी क्या होता है, सेलुलोज होता है। जो हम रोज़ाना रेगुलर जो रूटीन लाइफ में हम रूट वेजिटेबल्स लेते हैं, कौन से, आलू, आलू जो है उसमें सेलुलोज होता है, गाजर, प्याज, चुकंदर, मूली, शकरकंद, शलजम, लहसुन, अरबी, सूरन। ठीक, आलू, गाजर, प्याज, चुकंदर, मूली, शकरकंद, शलजम, लहसुन, अरबी, सूरन, ये कुछ रूट वेजिटेबल होते हैं जो ज़मीन के <clears throat> नीचे होते हैं। ठीक है ना। इन रूट वेजिटेबल्स को जो है इनका <clears throat> इनसे हमें क्या मिलता है, सेलुलोज मिलता है, जो हमारी डेली रूटीन लाइफ के ये कुछ ना कुछ इसमें से food जो होते हैं या रूट वेजिटेबल जो होते हैं हमारे पार्ट होते हैं। ठीक, आगे हम देखेंगे लेग्यूम्स। लेग्यूम्स क्या होते हैं? दानेदार, फलीदार food मटेरियल, उसके बारे में हम बोलते हैं। तो जितने भी फलीदार food मटेरियल होते हैं वो भी हमारी बॉडी में Insoluble Dietary Fibres का अच्छा सोर्स होते हैं, अच्छे स्रोत होते हैं, और जो सेलुलोज नाम का Insoluble Dietary Fibres हमको देते हैं। वो कौन से दानेदार फ्रूट्स हैं? ठीक है, काला चना, काला चना हम लेंगे, पूरा का पूरा काला चना, तो उसमें हमें क्या मिलेगा? <clears throat> सेलुलोज मिलेगा। मूंग हम लेंगे तो उसमें हमें क्या मिलेगी? सेलुलोज मिलेगा। सूखा हरा चना, सफ़ेद मटर, सूखा हरा मटर, मसूर ले लें, कुल्थी ले लें, सोयाबीन ले लें, राजमा ले लें, उड़द ले लें एंड चौली ले लें। ये सब के सब यदि हम अपनी लाइफ में ले रहे हैं, जब भी ले रहे हैं, तो हमें क्या मिल रहा है? Insoluble Dietary Fibres, जिसका नाम क्या है? सेलुलोज है। ठीक, इसके अलावा बात करेंगे एप्पल, ठीक है, फ्रूट की बात करेंगे तो जो एप्पल है उसमें भी बहुत सारा Insoluble Dietary Fibres होता है एंड जो इसका नाम होता है सेलुलोज। ठीक है, आगे बात करेंगे आउटर कवरिंग ऑफ शीट्स। जितने भी दाने होते हैं, बीज होते हैं, ऐसे बीज जो खाने वाले होते हैं, और उस बीज की जो आउटर कवरिंग होती है उसमें भी यदि आप ऐसा कोई बीज खा रहे हैं और उसकी आउटर कवरिंग में भी क्या होता है, सेलुलोज नाम का Insoluble Dietary Fibres प्रेजेंट होता है। ठीक है, इसके अलावा हम बात करेंगे कैबेज। कैबेज जो होता है, गोभी जो है, ठीक है, उनमें भी क्या होता है, सेलुलोज होता है, Insoluble Dietary Fibres होता है। इसके अलावा बात करेंगे ब्रेन। ब्रेन जो है या भूसी, जिसकी हम जिसे हम भूसी बोलते हैं, उसमें भी क्या होता है, कुछ सेलुलोज होता है। ठीक, तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है आपके सेलुलोज के सोर्स हैं या सेलुलोज जो इनसॉल्युबल फाइबर है उसके स्रोत होते हैं। दूसरा जो है हेमीसेलुलोज, ठीक, ये सेकेंड टाइप का Insoluble Dietary Fibres है जो हमारे आंतों में जाता है, डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, हमारे एंजाइम में इसको डाइजेस्ट करने की शक्ति नहीं होती है और ये पानी में अघुलनशील होता है। ठीक है ना। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो है इसका सोर्स होता है भूसी, किसकी? चावल की भूसी, ठीक है, ओट्स की भी भूसी, गेहूं की भूसी और मक्के की भूसी। चावल की भूसी ले लें, ओट्स की भूसी ले लें, गेहूं की भूसी ले लें या मक्के की भूसी, इन चारों में मोस्ट इम्पॉर्टेंटली कौन सा टाइप का Insoluble Dietary Fibres होता है, उसका नाम होता है हेमीसेलुलोज। तो जब भी आप इनकी भूसी लेते हैं तो हमें क्या मिलता है, Insoluble Dietary Fibres मिलता है। आगे बात करेंगे होल ग्रेन।
ग्रेन्स में हम अनाज की बात करेंगे, यदि हम गेहूं लेते हैं, सैगा गेहूं लेते हैं, पूरा का पूरा गेहूं खाते हैं, चाहे अंकुरित करके खाएं चाहे कैसे भी खाएं, तब भी हमें क्या मिलता है, हेमिसेलुलोज मिलता है। जौ में मिलता है, मक्का में मिलता है, ज्वार में मिलता है, बाजरा में मिलता है। गेहूं, जौ, मक्का, ज्वार, बाजरा, इनमें हमें क्या मिलता है, हेमिसेलुलोज मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, हमारी बॉडी में डायबिटीज़ को, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। डायबिटीज़ की कंडीशन में यदि आप <clears throat> इन पूरे गेहूं, जौ, मक्का, ज्वार, बाजरा, इन सभी को मिला के यदि आटा बनाते हैं और उस आटे की रोटी खाते हैं तो डायबिटीज़ के पेशेंट को डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए most very very most important role play करता है। यदि अकेले आप गेहूं की रोटी खाएंगे तो वो डायबिटीज़ कंट्रोल करने में उतना हेल्पफुल नहीं होता है, लेकिन यदि आप मिक्स अनाज का यदि आप आटा लेते हैं और उससे रोटी बना के खाते हैं तो डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए most most important role play करते हैं। यदि कोई भी डायबिटीज़ का पेशेंट है तो उसको ये सभी के मिक्स आटे वाला रोटी यूज़ करना चाहिए ताकि उनके डायबिटीज़ कैसे रहे, कंट्रोल रहे। तो ये जो Insoluble Dietary Fibres है ये डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में भी एंड कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करने के लिए very very most important role play करता है, ठीक है। आगे बात करेंगे लेग्निन की बात करेंगे। तीसरा होता है लेग्निन नाम का in dietary sorry insoluble dietary fibre होता है जो हमें गाजर से मिलता है, जो हमें fruit with the eatable seeds, ऐसे फ्रूट्स जिसके सीड हम खा सकते हैं, ऐसे फ्रूट्स जिनके जिनके हम बीज जो हैं खा सकते हैं, उनमें भी क्या होता है, एक स्पेसिफिक टाइप का लेग्निन नाम का Insoluble Dietary Fibres प्रेजेंट होता है, ठीक है। और लास्ट में है स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी में भी क्या होता है, लेग्निन नाम का क्या होता है, Insoluble Dietary Fibres होता है। तो ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट सेलुलोज, हेमिसेलुलोज और लेग्निन, तीन most important insoluble dietary fibre होते हैं जो हमारी बॉडी में जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन करते हैं। पहला तो डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में, दूसरा क्या करते हैं ये कोलेस्ट्रॉल, स्पेसिफिक कोलेस्ट्रॉल के लेवल को मेंटेन करने में, कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करते हैं। तीसरा क्या है, ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इनमें होती है जो पानी को रोकते हैं और लेट्रिन को सॉफ्ट करके उसको इजीली पास आउट कराते हैं, मतलब कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा <clears throat> डाइजेशन को भी इम्प्रूव करते हैं, ठीक है। लेकिन मोस्ट तीन इंपॉर्टेंट फंक्शन है, कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करते हैं, दूसरा आपका डायबिटीज़ को, कितनी बड़ी डिजीज़ है, एंड तीसरा है आपका यदि किसी को कॉन्स्टिपेशन है, बहुत क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन है, तो उनमें भी ये स्टूल को सॉफ्ट करते हैं, क्योंकि इनमें पानी को कैच करने की, होल्ड करने की कैपेसिटी होती है और उनको मोशन जो होता है सॉफ्ट हो जाता है। तो तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन को करने के लिए ये इनसॉल्युबल डाइटरी फाइबर जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो आपको यदि इन तीन चीज़ कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीज़ एंड आपको कॉन्स्टिपेशन है, पुराना कब्ज़ है, लेट्रिन टाइट हो रही है, तो उन लोगों को इस टाइप की जो चीज़ है, ये जो food मटेरियल मैंने आपको बताया है, डेली रूटीन लाइफ में अधिक से अधिक लेंगे तो ऑटोमेटिकली कुछ समय तक ये रूटीन लाइफ में रेगुलर इसको लेते हैं। सैलेड ले लें आप, प्रॉपरली ले लें, सैलेड ले लें मिक्स वाला, गेहूं ले लें आप, अच्छा फ्रूट ले लें आप, जो मैंने बताया आपको एप्पल, यदि ये रेगुलर लाइफ में करेंगे तो उनका कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। सेकंड, डायबिटीज़ हमेशा कंट्रोल रहेगी और कॉन्स्टिपेशन की जो प्रॉब्लम है उससे वो फ्री हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो ये आपको पता होना चाहिए, इसलिए सोचा कि मैंने ये वीडियो बना दूं। ठीक है, नमस्कार दोस्तों।